वेलकम बच्चों, हम पढ़ रहे हैं Krishi Vigyan kaksha 7 abhyas karya pustika। आपके रिक्वेस्ट पे मैं देखिए 2023 और 24 की बुकलेट से आपको सॉल्व करा रही हूँ बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। आज हम पढ़ेंगे इकाई दो भूक्षरण। इकाई दो भूक्षरण, ठीक है। पहला प्रश्न हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों में सही के सामने सही का निशान लगाइए। भूक्षरण से क्या तात्पर्य है? तो बच्चों भूक्षरण से तात्पर्य है भूमि के कणों का अपने स्थान से हटना एवं दूसरे स्थान पर इकट्ठा होना। तो ऑप्शन का जो है ये हमारा सही हो जाएगा बच्चों। सारे ऑप्शंस मैं नहीं पढ़ रही हूँ बच्चों, क्योंकि एक ही वीडियो में पूरा चैप्टर कवर करना है, तो वीडियो बहुत लंबा ना हो इसलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ आप मेरे वीडियोस को लाइक करिए और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिए अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वायु भूक्षरण निम्न कारक होता है, किसके द्वारा होता है बच्चों? तो खा ऑप्शन सही हो जाएगा, वायु के द्वारा। मृदा संरक्षण का अर्थ है, मृदा संरक्षण का क्या अर्थ है? ऑप्शन का सही हो जाएगा, मृदा को क्षरण से बचाना। द प्रश्न करा निम्न स्थानों पर रेवाइन या बीहड़ पाया जाता है। तो बीहड़ जो है या रेवाइन कहाँ पाया जाता है बच्चों? नदी नालों के किनारों व आसपास। नेक्स्ट कह रहा है भूक्षरण निम्न शक्तियों या कारकों द्वारा होता है। तो भूक्षरण देखिए हवा, वर्षा और बर्फ तीनों के कारण होता है, तो उपरोक्त सभी। नेक्स्ट कह रहा है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। सबसे अधिक भूक्षरण डैश से होता है, तो सबसे अधिक किसके द्वारा होता है बच्चों? जल द्वारा, तो हम यहाँ पे भर देंगे जल। भूस्खलन लैंडस्लाइड डैश में होता है, तो कहाँ होता है बच्चों? देखिए यहाँ ऑप्शन में से चूज करना, तो पहाड़ी क्षेत्रों में होता है, यहाँ हमने भर दिया पहाड़ी क्षेत्र। बीहड़ भूक्षरण डैश में पाया जाता है, अभी हमने ऊपर किया तो नदी नालों के किनारे पाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन करा रेतीली भूमि में तेज हवाओं के चलने से कभी कभी डैश बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं बच्चों? सैंड ड्यून। क्या होता है जो रेगिस्तान में ऐसे ऐसे आपको संरचनाएं दिखाई देती हैं, इन्हीं को हम क्या कहते हैं? सैंड ड्यून, ठीक है। प्राकृतिक रूप से मिट्टी की ऊपरी एक इंच सतह बनने में लगभग कितने वर्ष लगते हैं? तो 300 से 1000 वर्ष लगते हैं बच्चों, इसलिए हमें मृदा क्षरण से भूमि को बचाने का हर प्रयास करना चाहिए। चलिए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में दीजिए। ढालू भूमि पर समुच्चय रेखा के समानांतर फसल द्वारा वर्षा जल रोकने व मिट्टी कटान बचाने की विधि को हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं ढाल के विपरीत खेती करना। समतल खेत से पानी को बाहर जाने से रोकने की साधारण विधि। साधारण विधि हमारी क्या है बच्चों? मेड़बंदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अधिक ढालू भूमि पर ढाल के विपरीत सीढ़ी जैसी संरचना बनाकर खेती करने के नाम को हम क्या कहते हैं? सीढ़ीदार खेती।
भूमि को भूमि कटाव से बचाने हेतु वृक्ष लगाने की क्रिया को हम क्या कहते हैं? वृक्षारोपण। पट्टीदार खेती में एक पट्टी पर अधिक आच्छादित फसलें लगाने के बाद दूसरी पट्टी पर किस प्रकार की फसल लगाएं? तो दूसरी पट्टी पर बच्चों मक्का, ज्वार या बाजरा हमें लगाना चाहिए। चलिए नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित में सही पर सही और गलत पर गलत का चिन्ह लगाइए। भूक्षरण का अर्थ गड्ढे से मिट्टी खोदकर अन्यत्र ले जाना है, तो ये देखिए ये बच्चों हमारा गलत है। ऊपरी परत से उपजाऊ मिट्टी बहने के कारण पोषक तत्व नष्ट नहीं होते, ये भी गलत है। अनुमानतः एक हेक्टेयर खेत से औसतन 50 किलोग्राम उपजाऊ मिट्टी प्रतिवर्ष बह जाती है, ये भी गलत है बच्चों। घास व वृक्ष का रोपण करने से भूक्षरण कम होता है, बिल्कुल सही है। वायुरोधी पट्टियां बनाने से मिट्टी का कटान बढ़ जाता है, तो ये भी गलत है बच्चों, बल्कि मिट्टी का कटान कम हो जाता है। नेक्स्ट देखिए हमसे कह रहा है कि निम्नलिखित में स्तंभ का को स्तंभ खा से मिलाइए, स्तंभ का को स्तंभ खा से हमें मिलाना है। देखिए तो ये जो हमारा क वाला है, कम वर्षा, शुष्क जलवायु, तेज हवाएं, रेत के टीले, वन आवरण का अभाव, सैंड ड्यून, तो इसको हम किससे मिलाएंगे? ज से। देखिए तेज हवाएं, रेत की आंधी, वायु भूक्षरण, वर्षा अभाव और वायुरोधी पट्टी, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मूंग व उर्द आदि की एक पट्टी, मक्का ज्वार आदि की दूसरी पट्टी, कम आच्छादित यानी विरल और अधिक आच्छादित फसलों की एकांतरण बुआई। तो एक इस इसमें किसे ऐड करेंगे हम इससे बच्चों? सीढ़ीदार खेती, कंटूर विधि से खेती, ढलान के विपरीत खेती, पानी रोकने के उपाय। रोक बांध बनाना, खेतों का समान रूप से समतलीकरण और मेड़बंदी करना। तो रोक बांध बनाकर हम क्या करते हैं बच्चों? मैदानी क्षेत्र में पानी का क्षरण रोकते हैं, वृक्षारोपण करना चाहिए हमें, अधिक वर्षा होती है तो, और नम वातावरण, ठीक है, इसको हम इससे ऐड कर देंगे बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है स्तंभ का का स्तंभ खा से मिलान कीजिए। त्वरित क्षरण, मनुष्य के द्वारा हस्तक्षेप से क्षरण। वायु क्षरण, मिट्टी के कणों का वायु द्वारा उड़ना। प्राकृतिक क्षरण, प्राकृतिक क्रियाओं द्वारा क्षरण। जलीय क्षरण, जल द्वारा मिट्टी के कणों का बहना। अवनालिका भूक्षरण, अल्प सरिता नालिका जुड़कर चौड़ी गहरी नालिका रूप लेना।
नेक्स्ट हमसे कह रहा है बच्चों कि निम्न चित्र में बेमेल को चित्र को छांटिए। तो देखिए अब इसमें जो है ये भी एक खेती करने की विधि है, ठीक है, ये भी एक खेती करने की विधि है, ये भी एक खेती करने की विधि है, जबकि जो हमारा ये घ वाला है बच्चों ये रोक बांध द्वारा जल को जो है रोकने वाली विधि है, है ना, तो इसलिए हमने इसको अलग कर दिया है। बाकी सब खेती करने की विधियां हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या रहा है, स्तंभ एक को स्तंभ दो से सुमेलित कीजिए। तो देखिए मेड़बंदी, मेड़बंदी इस वाले चित्र में बच्चों की गई है। नेक्स्ट है पट्टीदार खेती। तो देखिए पट्टीदार खेती इस वाले चित्र में की गई है। फिर हमारा नेक्स्ट है कंटूर की खेती। तो देखिए कंटूर की खेती कहाँ की गई, यहाँ पे की गई, ठीक है। कलर से मिला देने से आपको थोड़ी आसानी हो जाती है। देखिए चेक डैम, चेक डैम हमारा पहला वाला जो चित्र था वो क्या था, चेक डैम। लास्ट हमारा बच्चों, लास्ट देखिए, लास्ट हमारा है वर्षा की बूंदों द्वारा भूक्षरण। तो ये देखिए यहाँ पे वर्षा की बूंदों द्वारा जो है वो भूक्षरण हुआ हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट हमसे कह रहा है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अल्पसरिता भूक्षरण और खड्ड भूक्षरण की क्रियाओं में अंतर लिखिए। ओके, चलिए देखिए, अल्पसरिता भूक्षरण अत्यधिक वर्षा भूमि ढाल होने से पानी छोटी छोटी नलिकाओं का जाल बना लेता है, इसे जुताई या मड़ाई से समाप्त किया जा सकता है। जबकि खड्ड भूक्षरण इन नलिकाओं का ध्यान न देने पर आगे चलकर ये चौड़ी व गहरी हो जाती हैं, इन्हें जुताई गुड़ाई से समाप्त नहीं किया जा सकता। मतलब जब छोटी छोटी नाली बनती है तो उसको अल्पसरिता भूक्षरण कहते हैं, और जब वही चीज थोड़ा ज्यादा दिन तक छोड़ दिया जाए तो वो बड़ी बड़ी गहरी गहरी नालियां बन जाती हैं, उसको खड्ड भूक्षरण कहते हैं। नेक्स्ट देखिए बच्चों, प्राकृतिक भूक्षरण एवं त्वरित भूक्षरण के प्रकार में तुलना कीजिए। तो प्राकृतिक भूक्षरण प्राकृतिक क्रियाओं द्वारा होता है, यह धीमा व विनाश रहित होता है, जबकि त्वरित भूक्षरण चारागाहों की अनियमित चराई, वन कटाव तथा अन्य मानवीय कारणों से होता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्षा के बूंद से क्षरण होने की क्रिया को समझाइए और उदाहरण प्रस्तुत कीजिए। तो वर्षा की बूंदें जब मिट्टी से टकराती हैं तो मिट्टी के कण बिखर जाते हैं। ये बूंदें मिट्टी के कणों को एक मीटर तक ऊंचा तथा एक मीटर तक दूर उछालती हैं, जिससे मृदा का क्षरण होता है। भूक्षरण से होने वाली हानियों को लिखिए। पहली क्या है, नदी, तालाब, समुद्रों का उथला होना। दूसरा, भूमि की उर्वरता शक्ति कम होना, फसल उत्पादन में कमी, देश की अर्थव्यवस्था का कमजोर होना। आप इसके अलावा और भी लिख सकते हैं। मृदा संक्षरण का अर्थ समझाइए। मृदा कटाव को रोकने की प्रक्रिया को मृदा संरक्षण कहते हैं, ठीक है। मृदा संरक्षण का अर्थ क्या होगा बच्चों, मृदा कटाव को रोकने की प्रक्रिया को मृदा संरक्षण कहते हैं।
नेक्स्ट कह रहा है कि निम्न संकेतों के सहायता से वर्ग पहेली को पूरा कीजिए। तो देखिए पहले मैं यहाँ पे दिखा दूं फिर वहां पे दिखाती हूँ, ठीक है। ढालू भूमि पर खेती करने की विधि कंटूर, तो हम यहाँ पे इसको पहले वाले में देखिए हमने यहाँ भर दिया कंटूर। नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि पहाड़ी ढाल के विपरीत खेतों की सीढ़ी नुमा संरचना से मिट्टी कटाव रोकना, तो सीढ़ीदार खेती, तो देखिए यहाँ पे है सीढ़ीदार खेती। नेक्स्ट हमसे कह रहा है वृक्षारोपण द्वारा भूक्षरण रोकना, तो इसको वृक्षारोपण कहते हैं, तो ये देखिए यहाँ पे हमने भर दिया वृक्षारोपण। फिर कह रहा है खेत समतल करके चारों ओर मेड़ बनाकर जल बहाव को रोकना, तो इसको मेड़बंदी कहते हैं, देखिए हमने यहाँ पे भर दिया मेड़बंदी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, खेत से बहते जल को रोकने हेतु पक्की संरचना बनाना, इसको हम कहते हैं चेक डैम। तो देखिए हमारा यहाँ पे है चेक डैम, यहाँ पे हमने भर दिया चेक डैम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट, मिट्टी के कणों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर एकत्र करना, तो इसको हम कहते हैं भूचरण। तो देखिए यहाँ पे हमने भर दिया भूचरण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, रेतीली मृदा में वायु के विपरीत दिशा में कई पंक्तियों में वृक्षारोपण से भूमि का कटाव रोकना, तो इसको हम कहते हैं वायुरोधी पट्टी। तो देखिए यहाँ पे हमारा है वायुरोधी पट्टी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। गांव में अक्सर ढालू जमीनें पाई जाती हैं, चूंकि खेती से अन्न उपजाना एक जरूरी कार्य है, अतः अधिक वर्षा होने पर ढालू भूमि में खेत की मिट्टी कटने से बचाने के उपायों पर विचार करिए। तो इसको क्या करना है, हमें इसके बचाव के लिए जुताई बुआई को सदैव ढाल के विपरीत करके ढाल के विपरीत खेती करनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है जब बहुत तेज हवाएं चलती हैं और रेतीली जमीन होती है, ऐसी परिस्थिति में खेत की मिट्टी पर क्या प्रभाव पड़ता है और इस समस्या से खेती को बचाने के क्या उपाय किए जा सकते हैं। तो बहुत तेज हवाएं चलने से खेत की मिट्टी का क्षरण होता है, इससे बचने के लिए खेत के किनारे वायु की विपरीत दिशा में कई पंक्तियों में वृक्षारोपण करना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे कह रहा है कि वायु क्षरण की क्रियाओं को एक छोटे से मॉडल के रूप में परिदर्शित कीजिए। तो देखिए बच्चों, ये हमने रेगिस्तान वाले में वायु क्षरण का मॉडल बनाया और इसमें हमने सैंड ड्यून्स को दिखा दिया है। नेक्स्ट कह रहा है गृह वाटिका की क्यारियों में मेड़बंदी करके दिखाई। तो देखिए हमने गृह वाटिका का ऐसे मॉडल बना दिया और उसमें मेड़बंदी करके दिखा दी। नेक्स्ट कह रहा है वर्षा ऋतु में आसपास के क्षेत्र में के नाले में मिट्टी के कटान का अध्ययन कीजिए और अपने विचार लिखिए। तो देखिए वर्षा ऋतु में नाले में मिट्टी के कटान का अध्ययन करने पर हमें दिखा कि अधिक वर्षा से ये नालियां चौड़ी होने लगती हैं और पुराने पेड़ों की जड़ें मिट्टियां बह जाने के कारण जड़ें नीचे तक दिखने लगती हैं।
वर्षा की बूंदें जो मृदा से टकराती हैं, क्या मिट्टी के कणों को एक मीटर उछाल सकती हैं? किस प्रकार का भूक्षरण कहलाएगा, स्पष्ट कीजिए। तो हाँ, वर्षा की बूंदें जो मृदा से टकराती हैं वह मिट्टी के कणों को एक मीटर ऊंचा उछाल सकती हैं। इसे वर्षा बूंद क्षरण कहते हैं। नेक्स्ट हमसे कह रहा है निम्नलिखित चित्र में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखिए यहाँ पहले नंबर पे था समतल और मेड़बंदी, दूसरे में ढाल के विपरीत खेती, तीसरे में पट्टियों में खेती, चौथा कंटूर विधि, पांचवा चेक डैम, छठे में हम भर देंगे सीढ़ीदार खेती, सातवें में हमने भर दिया वायुरोधी पट्टियां बनाना और आठवें में वृक्षारोपण। ये सब क्या है? ये सब मृदा संरक्षण के उपाय। नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। जिस भूमि पर घास और वनस्पतियां नहीं है उनमें भूक्षरण अधिक होता है, कारण लिखिए। तो हम कारण लिखेंगे बच्चों, क्योंकि इनकी जड़ें भूमि की मिट्टी को बांधे रखती हैं। ढाल के अनुरूप खेती करने से सिंचाई जल का बहना नहीं बचाया जा सकता। क्यों? क्योंकि सिंचाई जल ढाल पर तेजी से बहेगा और पतली पतली नालियां बना लेगा। खेत का पानी खेत में, कहावत सही, अपने उत्तर से पुष्टि कीजिए। खेत को समतल कर खेत का पानी खेत में रोक कर वर्षा भूक्षरण को रोका जा सकता है। ढालू भूमि पर समुच्चय रेखा के समानांतर फसल उगाना लाभकर है, कारण लिखिए। इससे वर्षा जल रुकता है तथा मिट्टी कटने से बच जाती है। नेक्स्ट कह रहा है क चित्र क और चित्र ख में परिस्थितियों का अंतर स्पष्ट करते हुए मृदा संरक्षण की विधि का नाम लिखिए। तो देखिए बच्चों, ये पट्टीदार खेती और ये मेड़बंदी है, तो हमने दोनों के बारे में लिख दिया। पट्टीदार खेती, इसमें अधिक आच्छादित फसलों जैसे मूंग, उड़द, मूंगफली की एक पट्टी बोने के बाद दूसरी पट्टी में कम आच्छादित फसलें जैसे मक्का, ज्वार, बाजरा की बुआई करते हैं। मेड़बंदी, इसमें खेत को समतल बनाकर खेत में मेड़बंदी कर देते हैं ताकि वर्षा जल बहकर खेत से बाहर नहीं जाए। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर हमारा जो है ये चैप्टर समाप्त होता है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को अपने क्लास के बच्चों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। बाय बाय बच्चों।